नमस्कार दोस्तों, Atal Anusandhan Academy यूट्यूब चैनल से मैं अवनीश शुक्ला आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सुबह की इस वीडियो में प्रतियोगी जीवन से संबंधित विभिन्न महत्वपूर्ण सूचनाओं को लेकर के आपके सामने उपस्थित हुआ हूं। तो आइए देखते हैं ऐसी कौन-कौन सी महत्वपूर्ण सूचनाएं हैं। पहले हेडलाइंस पर नजर डालते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं, एलटी कला के अभ्यर्थियों की फंसी नौकरी, आईओसीएल से निकली चार सौ बयासी पदों पर बम्पर वैकेंसी, जल्द करें आवेदन। एसबीआई में निकली दो हज़ार पदों पर बम्पर वैकेंसी, जल्द करें आवेदन। नया श्रम कानून लागू होते ही तीन दिन में पता चल जाएंगी नई नौकरियां। इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आज से बीए में दाखिले शुरू, तीन चरणों में होगी बीएड की काउंसलिंग। एसएससी सीजीएल की ऑनलाइन परीक्षा में रिकॉर्ड सतहत्तर दशमलव सात नौ फीसदी उपस्थिति। विद्यार्थी जीवन से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण सूचनाएं। अब इन सभी सूचनाओं को डिटेल से देखते हैं। यहाँ पर पहली सूचना है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से शिक्षक भर्ती की वेबसाइट की गड़बड़ी दूर, आवेदन शुरू। चयन बोर्ड ने एनआईसी के सर्वर की परेशानी की वजह से रोक दिए थे टीजीटी प्रवक्ता भर्ती के आवेदन। यहाँ पर आप देख रहे हैं, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड की टीजीटी प्रवक्ता भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया दोबारा शुरू हो गई है। चयन बोर्ड की ओर से तेरह नवंबर को अचानक एनआईसी के सर्वर में तकनीकी गड़बड़ी के चलते आवेदन प्रक्रिया रोक दी गई थी। तो दोस्तों, जिन छात्रों ने अभी तक आवेदन न किया हो वे जल्दी से जल्दी आवेदन कर लें, अंतिम तिथि का इंतजार न करें। आवेदन से संबंधित जो महत्वपूर्ण दिशा निर्देश है उनको अच्छी प्रकार से भलीभांति तरीके से पढ़ लें, इसके बाद ही आवेदन करें। आवेदन से संबंधित जो महत्वपूर्ण दिशा निर्देश है इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया था, यदि आपने उस वीडियो को ना देखा हो तो जल्दी से उसको देख लीजिए और इसके बाद ही आवेदन करिए, ताकि आपके आवेदन में किसी प्रकार की कोई त्रुटि ना हो, ना ही आपके अंतिम चयन में किसी प्रकार की कोई बाधा उत्पन्न हो। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, पाठ्यक्रम समान पर अर्हता में अंतर। कला विषय में चयन बोर्ड और यूपी पीएससी के भर्ती मानकों के अंतर में फंसी नौकरी। जी हाँ दोस्तों, यह एलटी ग्रेड में चयनित कला वर्ग के शिक्षक कला के अभ्यर्थियों का मामला है। यहाँ पर आप देख रहे हैं, अशासकीय विद्यालय हो या राजकीय विद्यालय, दोनों जगह पाठ्यक्रम एक ही समान है, लेकिन इन पाठ्यक्रमों को पढ़ाने के लिए शिक्षिकाओं शिक्षकों की अर्हताएं अलग-अलग निर्धारित की गई हैं। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड और उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से कला विषय के लिए निर्धारित अर्हता में अंतर से विवाद बढ़ता जा रहा है और बड़ी संख्या में चयनित होने के बाद भी अभ्यर्थी नौकरी से वंचित रहे हैं। एलटी समर्थक मोर्चा ने मांग की है कि जब पाठ्यक्रम एक समान है तो अर्हता भी समान होनी चाहिए। साथ ही जिन अभ्यर्थियों का चयन हो चुका है उन्हें जल्द से जल्द नौकरी मिलनी चाहिए। जी हाँ दोस्तों, एक ही योग्यता कला वर्ग में टीजीटी में चयनित होने के लिए एक ही पाठ्यक्रम है और जिन छात्रों को पढ़ाना है उनका भी एक ही पाठ्यक्रम है, किंतु माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड एवं उत्तर प्रदेश लोक सेवा चयन आयोग ने, इन दोनों आयोग ने एक ही पद के लिए अलग-अलग योग्यता निर्धारित कर रखी है। और ये योग्यताएं तब निर्धारित करते हैं जब परीक्षाएं हो जाती हैं, छात्रों का चयन हो जाता है। तो इन आयोगों से आग्रह है कि पहले से जब आवेदन मांगते हैं तो पहले ही नोटिफिकेशन जब पहली आवेदन की दी जाती है उसी दौरान ही योग्यता निर्धारित कर लें, ना कि छात्रों के चयन के बाद योग्यता निर्धारित करें। छात्र मेहनत करते हैं, तैयारी करते हैं, अंतिम रूप से बड़े ही मुश्किल से चयन हो पाता है, इसके बाद छात्रों को बाहर कर दिया जाता है। ये छात्रों के साथ बहुत ही बड़ा अन्याय है, ऐसा नहीं होना चाहिए। जिन छात्रों को एल टी ग्रेड कला में चयन हो चुका है उन छात्रों को जल्दी से जल्दी नियुक्ति दी जानी चाहिए। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में या फिर संपूर्ण भारत में इस समय बम्पर वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड से भर्ती निकली हुई है और विषय क्या है, mechanical account, finance data entry operator इत्यादि की भर्ती निकली हुई है। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, दिल्ली, राजस्थान, पश्चिम बंगाल इत्यादि राज्यों के लोग, सभी लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। ये भर्ती संपूर्ण भारत से है। पदों की संख्या चार सौ बयासी है, आयु सीमा 18 से 30 वर्ग है और शैक्षिक योग्यता यहाँ पर आप देख रहे हैं, उम्मीदवार के पास पदानुसार बारहवीं की उत्तीर्ण सर्टिफिकेट निर्धारित ट्रेड से I T I diploma, स्नातक इत्यादि के साथ अन्य पात्रताएं होनी चाहिए। तो आवेदन की अंतिम तिथि 22 नवंबर है। जो छात्र आवेदन करना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी आवेदन कर लें, क्योंकि आवेदन की डेट बहुत ही कम है। इसके बाद दोस्तों अगली भर्ती है रीजनल इंस्पेक्टर टेक्निकल एग्जाम 2020, लोक सेवा आयोग प्रयागराज से निकली हुई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं रीजनल इंस्पेक्टर एग्जामिनेशन 2020, पदों की संख्या 28 है, आयु सीमा 21 से 40 वर्ग है और आवेदन शुल्क है दो सौ पच्चीस रुपये, एक सौ पाँच रुपये एवं पच्चीस रुपये, ये वर्गवार फीस यहाँ पर निर्धारित है। जो पात्रताएं हैं, दसवीं उत्तीर्ण मैकेनिकल, ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग से डिप्लोमा इत्यादि के साथ अन्य पात्रताएं होनी चाहिए। इसके आवेदन की तिथि 3 दिसंबर 2020 है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख रहे हैं प्रोबेशनरी ऑफिसर के पदों की भर्ती। यहाँ पर आप देख रहे हैं यदि आप स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में एसबीआई में ऑफिसर बनने का स्वप्न देख रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पर एसबीआई से 2000 पदों के लिए विज्ञापन जारी किया गया है और जो छात्र आवेदन करना चाहते हैं वो आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर शुल्क सात सौ पचास रुपये रखी गई है और प्रारंभिक जो आवेदन की जो अंतिम तिथि है 4 दिसंबर 2020 रखी गई है। इसके बाद अगली भर्ती है कंसल्टेंट के विभिन्न पदों रिक्त। यहाँ पर आप देख रहे हैं केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड दिल्ली से भर्ती आई हुई है। पदों की संख्या 15 है और 40 से 45 वर्ष के आयु के लोग इसमें आवेदन कर सकते हैं। आवेदन शुल्क यहाँ पर बहुत ही दी हुई है। यहाँ पर आप देख रहे हैं साठ हज़ार रुपये से लेकर के अस्सी हज़ार रुपये जो है इसमें आवेदन शुल्क दी हुई है और आवेदन की अंतिम तिथि 18 दिसंबर 2020 है। तीन चरणों में बीएड की काउंसलिंग 19 से लखनऊ विश्वविद्यालय की ओर से आयोजित बीएड संयुक्त प्रवेश काउंसलिंग का आयोजन 19 नवंबर से तीन चरणों में होगा। काउंसलिंग के दिशा निर्देश विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर अपलोड कर दिए गए हैं। प्रवेश समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया कि काउंसलिंग की प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इसमें मुख्य काउंसलिंग और फिर पूल काउंसलिंग के बाद सीधे प्रवेश दिया जाएगा। अभ्यर्थियों को अपनी स्टेट रैंक के अनुसार काउंसलिंग प्रक्रिया में भाग लेने का अवसर मिलेगा। मुख्य काउंसलिंग में पहले दिन एक से पचास हजार तक के स्टेट रैंक वाले अभ्यर्थी हिस्सा ले सकेंगे। आर्थिक रूप से कमजोर सामान्य वर्ग के लिए दस फीसदी आरक्षण का भी प्रावधान किया गया है। इसके बाद अगली खबर है, दसवीं पास आंगनवाड़ी कार्यकर्ता ही पढ़ा सकेंगी। यहाँ पर आप देख रहे हैं आंगनवाड़ी में प्री प्राइमरी की पढ़ाई के लिए आंगनवाड़ी कार्यकर्त्रियों का प्रशिक्षण शुरू हो गया है। बीस बीस के समूह में प्रशिक्षण दिया जाएगा। दसवीं पास कार्यकर्त्री को ही प्रशिक्षण के लिए चुना जाएगा। इसके लिए छह करोड़ रुपए की धनराशि जारी की गई है। सोलह दशमलव तीन पाँच लाख करोड़ रुपए लोगों को प्रशिक्षण दिया जाना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो पढ़ी लिखी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है उन्हीं को ही पढ़ाने का अवसर दिया जाएगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, नई नौकरियाँ तीन दिन में पता चल सकेंगी। आप जानते हैं कि संपूर्ण भारत में नए श्रम कानून को लागू करने की प्रक्रिया चल रही है और नए श्रम कानून लागू होते ही तीन दिन के अंदर सरकारी नौकरी में कितने पद कहाँ पे खाली हैं, सब पारी, सब पूरी प्रक्रिया पता चल जाएगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं नए श्रम कानून लागू होने के बाद ही नई नौकरियों की जानकारी लोगों को तीन दिन में मिल जाएगी। सिर्फ सरकारी ही नहीं बल्कि निजी क्षेत्र की बड़ी कंपनियों को भी केंद्र व राज्य सरकार से के खास पोर्टल पर यह जानकारी देनी होगी। इससे बेरोजगार लोगों को अच्छे अवसर मिल सकेंगे। केंद्र सरकार की ओर से जारी सामाजिक सुरक्षा कोड 2020 के ड्राफ्ट में ये प्रावधान किए गए हैं। सूचना देना अनिवार्य होगा। यदि कोई नियोक्ता एक से ज़्यादा राज्य में नौकरी देना चाहता है तो उसे केंद्रीय कैरियर सेंटर पर इसकी सूचना मैनुअल या फिर डिजिटल माध्यम से देना होगा अनिवार्य। जानकारी देने की समय सीमा भी तय। नई नौकरी की जानकारी देने की समय सीमा भी तय की गई है। क्षेत्रीय कैरियर सेंटर की परीक्षा या इंटरव्यू के आवेदन की आखिरी तिथि पंद्रह दिन पहले और केंद्रीय कैरियर सेंटर पर चालीस दिन पहले सूचना देना अनिवार्य होगा। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, ऑनलाइन परीक्षा में रिकॉर्ड उपस्थिति। सीजीएल 19 टीयर टू ऑनलाइन परीक्षा दीपावली अवकाश के बाद भी परीक्षार्थियों में दिखा उत्साह।
एसएससी मध्य क्षेत्र के तेरह शहरों में छाछठ केंद्रों पर चल रही है ऑनलाइन परीक्षा। एसएससी की संयुक्त स्नातक स्तरीय सीजीएल 2019 टीयर टू ऑनलाइन परीक्षा 15 नवंबर को शुरू हो गई है। ऑनलाइन परीक्षा में पहले दिन दीपावली के अवकाश के बाद भी रिकॉर्ड सतहत्तर दशमलव सात नौ फीसदी उपस्थिति रही है, जबकि दूसरे दिन 16 नवंबर को छिहत्तर दशमलव एक चार फीसदी अभ्यर्थी शामिल हुए हैं। पहले चरण में परीक्षा को लेकर गंभीर नहीं रहने वाले परीक्षार्थियों के बाहर हो जाने के बाद अब दूसरे चरण में अच्छी उपस्थिति देखने को मिली है। दो दिन की उपस्थिति का औसत देखा जाए तो यह फीसदी छिहत्तर दशमलव नौ छः फीसदी तथा सतहत्तर फीसदी रही है। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में आज से बीए में शुरू होंगे दाखिले। तो ऐसे छात्र जो बीए में दाखिले लेना चाहते हैं वो बीए में दाखिला ले सकते हैं। बीएससी गणित में भी नए कटऑफ के तहत होंगे प्रवेश। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, पॉलिटेक्निक में दाखिले के लिए अब दो मौके ही बचे हैं। काउंसलिंग के सातवें चरण में चौदह हजार दो सौ इकहत्तर विद्यार्थियों को कॉलेज आवंटित। प्रदेश के पॉलिटेक्निक संस्थानों में दाखिले की अब विद्यार्थियों के पास सिर्फ दो ही मौके बचे हैं, यानी संयुक्त प्रवेश परीक्षा परिषद की काउंसलिंग का सिर्फ आठवां व नौवां चरण ही बचा है। सातवें चरण का परिणाम सोमवार को जारी कर दिया गया है, जिसमें चौदह हजार दो सौ इकहत्तर विद्यार्थियों को कॉलेज आवंटित करते हुए इसमें फार्मेसी पाठ्यक्रम के करीब नौ हजार विद्यार्थी हैं। वहीं आठवें चरण के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। एन आई सी टी ई के आदेशानुसार तीस नवंबर तक दाखिले की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, लखनऊ विश्वविद्यालय में प्रवेश परीक्षाओं में गड़बड़ी की जांच शुरू, विश्वविद्यालय के बड़े अधिकारियों पर लगे आरोप। यहाँ पर आप देख रहे हैं, लखनऊ विश्वविद्यालय की परास्नातक प्रवेश परीक्षाओं में गड़बड़ी को लेकर विद्यार्थी आंदोलन आंदोलित हैं। वहीं कुल सचिव डॉक्टर विनोद कुमार सिंह ने जांच के आदेश दे दिए हैं। इस पर जांच इस पर पांच सदस्यीय रिजल्ट प्रिपरेशन प्रिपरेशन कमेटी का गठन किया गया है। जांच के बाद तीन सप्ताह में नए सिरे से परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगली खबर है, तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए व अधिक से अधिक लोगों के बीच में शेयर करिए। पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत सा धन्यवाद।